Hey guys, welcome back to my channel आज हम बनाने जा रहे हैं खुश्खा और खुर्मा इट स्पेशल चलिए इंग्रीडियन्स बता देती हो मैं आपको यहाँ पर मैंने लिया है एक बड़ी प्यास लंबी काट ली है हमने एक स्पून अद्रकलेसिन का पेस लिया हुआ है तीन बड़े टमाटर लंबे काट ली है हमने थोड़ा धनिया पत्ता चार लॉंग दो इलाइची दो दालचीनी और चार हरी मिचली है चावल हमने लिया है दो कप लगबग आदा केजी चावल यहाँ पर एक बरतन में मैं तीन स्पून तेल गरम कर लूँगी उसके बाद यहाँ पर दालचीनी, लॉंग, इलाइची और प्याज यहाँ पर हम डाल लेंगे और डाल कर अच्छे से इसको भून लेंगे हमें इसको गोल्डन ब्राउन होने तक भूनना है देखिए अच्छे से भून लें, बीच-बीच में चलाते रहें इसको देखिए अभी गोल्डन ब्राउन हो चुका है अभी इसमें हम डालेंगे हरी मिर्श उसको थोड़ा मिलाकर उसके बाद यहाँ पर एदरक लेसन का पेस्ट भी हम डाल लेंगे और अदरक लेसन का पेस्ट हमें जब तक भूनना है जब तक उसकी जो कच्छी स्मेल है वो चली नहीं जाती देखिए अच्छे से भून लिया हमने यहाँ पर अभी हम टमाटर और धनिया पत्ता डाल कर अच्छे से सारी इंग्रीडियन्स को मिला लेंगे अभी इसको अच्छे से मिला लें और यहाँ पर नमक भी डाल लें नमक आप चावल को कितना चाहिए उतना नमक आपके टेस्ट के हिसाब से डाल लीजिए सॉल्ट भी आइड कर सकते हैं आप अभी इसको मैं मीडियम फ्लेम में रखके पकने के लिए छोड़ दूँगी और साइड में और एक स्टाव पर मैं पानी रख दूँगी गरम होने के लिए यहाँ पर मैंने चार कप पानी रखा है गरम होने के लिए क्योंकि मैंने दो कप चावल लिया हुआ है यहाँ पर देखिए टमाटर जो है सॉफ्ट हो चुका है अभी देखिए ऐसा स्मूध सॉफ्ट अच्छे से पकना चाहिए टमाटर पक चुका है और अगर हम गरम पानी डालेंगे बनाने के लिए खुश्खा तो अच्छे से जल्दी से बन जाएगा यहाँ पर मैंने चावल धो लिया है दो बार और मैंने इस मसाले में डाल लिया डाल कर अच्छे से हम इसको मिला लेते हैं फिर से उसके बाद जो पानी हमने गरम करने के लिए रखा था वो पानी देखिए गरम हो चुका है यहाँ पर डाल लीजिए पानी जल्दी से पक जाएगा अगर आप पानी अलग से गरम नहीं करना चाते है तो ऐसे ही आप नॉमल पानी भी डाल सकते हो चार कप ऐसे ढखकर पका लें बीच-बीच में चलाते रहें चावल को और यहाँ देखिए अभी पानी जो है चावल में कम हो जाएगा देखिए कम हो चुका है पानी बहुत कम पानी बचा हुआ है यहाँ पर अभी इसको हम सिम में रखकर तीन से पांच मिनित तक पका लेंगे तो चावल देखिए ऐसे अच्छे से भक जाएगाा और हमारा प्याज, धनिया पत्ता और टमाटर यहाँ पर मैंने चिकन जो है आदा केजी लिया है और मसालों में हल्दी, मिर्श, धनिया पाउडर, अद्रकलेसन का पेस्ट, नमक और गरम मसाला लिया हुआ है मेशरमेंट मैं डिस्क्रिप्शन में बता दूगी अभी यह जार में पहरे तंपार, नारेल और धनिया पत्ता और इसको अच्छे से ब्लेंड कर लेंगे, एक फाइन पेस्ट में देखिए ऐसा पेस्ट होना चाहिए अभी यह कुकर में चार स्पून तेल डालेंगे हम और उसमें पहले अद्रकलेसन का पेस्ट डाल लेंगे हम और इसको अच्छे से भून लेंगे अच्छे से भूनने के बाद यहां पर हमें कची स्मेल जो है वो जाने तक भूनना है अब यहां पर हम चिकन जो है वो अट कर देंगे और इसको एक मिक्स दे कर सारे मसाले जो मैंने दिखा है आपको सारे मसाले यहां पर डाल लीजिए डाल कर मिलाते हुए थो पकने देते हैं मसालों के साथ देखे यह थोड़ा पक चुका है अभी इसमें आलू डालेंगे हम आलू जो है मैंने छील कर आठ पीसे बना लिये हैं एक आलू में अगर आप नहीं चाहते आलू तो आप स्किप भी कर सकते हैं अभी इसको भी दो मिनट तक पका लें ताके मसा यह लिए जो पेस्ट हमने किया था आप यहां पर डालेंगे और इसको अच्छे से हम जो है चार से पांच मिन तक अच्छे से भून लेंगे ताके अजो नारियल का कचछा समेल है वो चला जाओ और सारे मसाले दो कप पानी इसमेल कर जब और अपने हिसाबसे चितनी अपक कंसिस्टेंसी चाहिए इतना डाल लीजिए अभी कुकर बंद करकर दो विजल आने तक वेट करें और इसके बाद स्टाव आफ करके विजल निकालने के बाद आप गर्मा गरम सर्व कर लीजिए खुशखा और खुर्मा देखे कितना मज़ेतार बना है आप भी घर पर जरूर को ट्राइ करियेगा और अगर आपको मेरी रस्टीपी जो है अच्छी लेगे तो प्लीज मेरे चैनल को लाइक शेर और सब्सक्राइब जरूर कर देना थैंक यू सो मच पर वाचिंग गाईज